पंद्रह बीस नवंबर का वक्त था और हम lallantop में काम कर रहे थे। हमारा एक रिव्यू पब्लिश हुआ और सडनली उसके नीचे कमेंट्स आ रहे कि प्लीज़ दमन का रिव्यू कीजिए, दमन का रिव्यू कीजिए, दमन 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 दमन। हमने सोचा क्या है भाई, कहाँ से आ गए, पिक्चर है तो नहीं कोई आई थी, हिंदी की है कोई हॉलीवुड की है। हम हर हर महीने एक कैलेंडर बनाते हैं कि कौन कौन सी फिल्में आ रही है, देखना चाहिए। तो उसमें तो कहीं दमन का नाम नहीं था, तो हम सब सरप्राइज हो गए। फिर ऑब्वियसली गूगल किया, पता चला कि एक Odia movie है, बहुत अच्छी है, परफॉर्म कर रही है, दस पंद्रह दिन रिलीज़ को हो गए हैं और अब पिक कर रही है। तो फिर हम पीछे पड़ गए, किसने बनाई है, क्या बनाई है। फिर पता चला फिल्म अच्छी खासी चल भी गई है। फिर पता चला कि हिंदी में भी आएगी, तो हम वेट करने लगे कि हिंदी में आए तो देख लेंगे। अब फाइनली रिलीज़ डेट करीब आ रही है, थर्ड फेब को रिलीज़ हो रही है। तो हमारे पास वो चार पांच सज्जन बैठे हैं जिन्होंने एक कमाल की फिल्म बनाई है। मैं फिल्म के बारे में ज़्यादा बताऊं तो मज़ा नहीं आएगा, इन्हीं से पूछते हैं। डायरेक्टर डुओ है हमारे पास Debi Prasad Lenka जी, Vishal Mourya. लास्ट में देंगे आपको क्रेडिट, ठीक है, राइट। कंपोजर है हमारे पास गौरव और हमारे पास Dipanwit हैं दश मोहपात्रा। मैंने बहुत तो प्रोनाउंस करने की कोशिश की कि भाई गलत ना चला जाए। और ऑब्वियसली Babushan Mohanty जो ओडिया सुपरस्टार है और अब पैन इंडिया स्टार बनने वाले हैं या बन चुके हैं,
थर्ड को बन जाएंगे।
जी एक्टर हूँ।
थर्ड को बन जाएंगे। नहीं नहीं, वर्ड ऑफ माउथ चल रहा है, खूब चल रहा है, बढ़िया। ठीक है, फिल्म से शुरू करते हैं। आप बताइए क्या है फिल्म आपकी? मैंने तो रिसर्च किया है पर मेरे दर्शकों को पता होना चाहिए कि क्या है।
एक सिंपल कहानी है, एक डॉक्टर की कहानी है। एक डॉक्टर एक सौ इक्यावन गांव, मलेरिया से कैसे बचना है और दूसरों को बचाना है, इसके बारे में फिल्म है, सिंपल शब्दों में।
अच्छा, तो आइडिएशन कहाँ से आया, किसका आइडिया था, कौन है इसके पीछे पहला आदमी, फर्स्ट कल्प्रिट?
एक्चुअली हम दोनों ही थे। एक डॉक्यूमेंट्री हम करने गए थे मलेरिया के ऊपर।
दो थे।
तो जब क्लोजली ये सारी चीज़ें देखी कि लोग कैसे मलेरिया को आ, मलेरिया को रोकने में लगे हुए हैं इंटीरियर बेल्ट में। मलकानगिरी एक डिस्ट्रिक्ट है उड़ीसा में, वहाँ पे आशा, आंगनवाड़ी, हेल्थ डिपार्टमेंट जो है, गवर्नमेंट जो है, कैसे ग्राउंड लेवल पे मलेरिया को रोक रहा है। Because normally क्या है, बड़ी बड़ी बीमारियों को तो जानते हैं, लाइक कैंसर हो गया और आ, मतलब काफ़ी बीमारीज हैं, लेकिन मलेरिया जैसी छोटी चीज़ के बारे में कोई बात भी नहीं करता है। लेकिन वहाँ मलेरिया ही इंटीरियर में एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है जिसके ऊपर इतना बड़ा काम चल रहा है। तो वहीं से हमें लगा अच्छा टॉपिक है, कभी ना कभी फिल्म बनाएंगे इसके ऊपर।
तो आपने बना दी कितना पीछे कितनी मेहनत हुई जब एक्चुअल शूट शुरू होने से पहले, क्या क्या किया?
जी। लगभग डेढ़ साल का तो पूरा था। एंड uh, सबसे बड़ा चैलेंज था कि ये जो पिक्चर है डॉक्यूमेंट्री मतलब जैसी नहीं लगना चाहिए बिकॉज़ जो हम कंटेंट इसमें दिखा रहे हैं एक कि कैसे लोग उसको मलेरिया को ख़त्म कर रहे हैं। सुनने में लगता है मलेरिया, लेकिन उस चीज़ को एक फीचर फिल्म के एंगल से दिखाना कि हम दो घंटे तक लोगों को सीट पे बैठा पाएँ that was very very challenging. तो उसमें जब हम स्क्रिप्ट लिख रहे थे काफ़ी चैलेंजिंग था, उसमें टाइम लगा। गौरव जी के साथ फिर जब हम गानों पे काम किए वो बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग था बिकॉज गौरव ने भी क्या जो लाइक नॉर्मली जो फिल्म्स होती है ना, जो लव स्टोरी हैं और हैं उस तरह पे काम किया हुआ था, उनके लिए भी था, हमारे लिए भी चैलेंजिंग था कि इस गानों के थ्रू हम अपनी स्टोरी को आगे बढ़ा रहे थे। कुछ गानों में भी हम लोग है ना कहने की कोशिश कर रहे थे, उसमें हमारे छः महीने गए। तो कुल मिला के डेढ़ साल का टाइम लगा ओवरऑल प्रोजेक्ट को सेटअप करने में और इसका जो स्क्रीन प्ले है उसको लिखने में।
तो ये कोई एक्चुअल स्कीम भी है दमन, जो दुर्गम अंचलारे मलेरिया निराकरण, राइट?
दमन एक्चुअली उड़ीसा सरकार का एक प्रोजेक्ट है दमन, दुर्गम अंचल रे मलेरिया निराकरण, तो उसी के ऊपर ही प्रोजेक्ट है,
ओके, तो एक्चुअल स्कीम है जो वहाँ रनिंग है,
जी हाँ, ऑलरेडी रनिंग है, बट ये picture based on true events हैं।
रनिंग है, अभी भी चालू, अभी भी चालू।
इवेंट्स कई अलग अलग डेट एंड टाइम्स पे हुए हैं और अलग अलग लोगों के साथ हुए हैं। हमने बस केवल एक डॉक्टर के माध्यम से वो सारी चीज़ों को सिंपल तरीके से दिखाने का कोशिश की है।
यानी डॉक्टर फिक्शनल है, इवेंट्स।
Doctor is a completely fictional, but his character represent every doctor in the world कि कोई भी डॉक्टर जिसका पोस्टिंग रूरल में हुआ है उसके साथ क्या डिफिकल्टीज होती है, क्या माइंडसेट होता है, वो कैसे लोगों की सेवा कर सकता है, वो उनके कैरेक्टर के थ्रू काफ़ी डॉक्टर्स और पूरी जो ऑडियंस है उनको देखने मिलेगा।
मतलब ये घटनाएँ किसी ना किसी के साथ हो चुका है।
हो चुकी है।
आप कैसे लैंड हुए इस प्रोजेक्ट में?
I was waiting for these kind of scripts.
हाँ, क्योंकि आप लवर बॉय करके थक चुके थे।
देवी भाई, विशाल भाई आए स्क्रिप्ट लेके, मैंने सुन के पाँच मिनट में ही हाँ बोल दिया।
पाँच मिनट, पाँच मिनट पढ़ने में लगाए।
जी
नहीं, ऑनलाइन सुनाए थे।
बिल्कुल नहीं, सिर्फ ऑनलाइन सुना, मैंने बोला करूँगा।
वाह, फिर आप, फिर क्या, क्योंकि आपको एक इमेज से बाहर आना था।
फिर मेहनत लगी, फिर मेहनत लगी क्योंकि डॉक्टर का कैरेक्टर कभी किया नहीं था मैंने। आ, बहुत हेल्प किया मेरे डायरेक्टर्स ने, एंटायर टीम ने। मैं मिला जाके डॉक्टरों से, वहाँ के लोगों से, आंगनवाड़ी डिपार्टमेंट के लोगों से, पुलिस डिपार्टमेंट के लोगों से, क्या क्या काम किया है उन्होंने। टाइम लगा, मुश्किल थी, लेकिन I tried my best to give justice to the character.
आपके माता-पिता भी सिनेमा इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखते हैं, तो आपको उनका भी एक विरासत में कुछ मिला ही होगा।
जी जी, वो चालीस साल से काम कर रहे हैं इंडस्ट्री में।
थोड़ा उनके बारे में बताइए, क्योंकि हिंदी बेल्ट के लोग आपको और जाने करीब से।
Uttam Mohanty, Aparajita Mohanty, they are my parents.
Okay,
So they have been working in, in uh, Odia film industry for the last 40 years. They have been working in Bengali industry also.
सो उन्हीं का
हिंदी में भी काम किए हैं वो।
हिंदी में भी काम किया
प्रोडक्ट हूँ मैं।
हिंदी में भी काम किया है।
हिंदी में भी काम कर।
एक, एक फिल्म किए थे, नया जहर एक फिल्म किए थे,
सेवेंटी एटीज़ में?
हाँ शायद एटीज़ में।
अच्छा, मुझे और एक चीज़ और लगती है कि because, अ, जो उनके पेरेंट्स हैं ऑलरेडी फिल्म लाइन में हैं, तो जैसे बाबू ने बोला कि थोड़ा सा चैलेंज हुआ कैरेक्टर को समझ, लेकिन हमें लगता है कि बहुत ही ईजी रहा होगा इनके लिए करना, because he is so fine actor. हमें कभी लगा नहीं कि ये सेट पे एक्टिंग कर रहे हैं। तो लाइक जैसा डॉक्टर का कैरेक्टर हम लोगों ने सोचा था वो उन्होंने पूरा प्ले किया है।
आप अपने रोल के बारे में बताइए अपने।
इस फिल्म जो है एक कट ऑफ एरिया के बारे में है। एक मालकानगिरी करके डिस्ट्रिक्ट है उड़ीसा में, उस वहाँ पे एक जानबाई करके एक है, वहाँ पे एक हॉस्पिटल है, उसी के ऊपर है। तो I am playing a character जो वहाँ पे एक लोकल फार्मासिस्ट है। सो मैं आ,
तो आप वहीं रहते हैं या बाहर से आते हैं?
हाँ फिल्म के लिए, लेकिन असली में मैं भी भुवनेश्वर में ही रहता हूँ।
हाँ, फिल्म के ही बात कर रहा हूँ मैं, फिल्म के ही कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा हूँ।
तो ये वो जब स्क्रिप्ट मिला तो मुझे लगा कि हाँ एक अच्छा स्क्रिप्ट है, मुझे मैं, मैं भी हाँ बोल दिया। लेकिन जब बाद में पता चला कि I have to speak that language, क्योंकि भुवनेश्वर में जो उड़िया बोलते हैं हम, वहाँ पे वो उड़िया नहीं है, वहाँ पे एक ट्राइबल है, तो इसका एक अलग मतलब अलग तरीके से बोलते हैं। सो उसको प्रैक्टिस करने के लिए आ, मेरे डायरेक्टर बोले कि you have to capture that. So I went there, I stayed there for 14 days and लोगों से मिला, उनसे बात की, उनने वो कैसे खाना खाते हैं, कैसे चलते हैं, उनका एक तरीका है, उनका एक अलग तरीका है। जब फिल्म देखेंगे आपको पता चलेगा वो ट्राइबल लोग कैसे बात करते हैं, कैसे। तो आई एम वेरी थैंकफुल कि मुझे एक ऐसे डायरेक्टर मिले जो समझते हैं कि एक्टर का इंपॉर्टेंस क्या होता है प्रिपरेशन के लिए। I I come from a theatre background, मुझे रिहर्सल बहुत चाहिए। मैं एक ऐसा एक्टर नहीं हूँ कि एक सेट में आया, स्क्रिप्ट दे दिया आपको और आपको डायलॉग बोलना पड़ा। प्रिपरेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, एक प्रोसेस में जाना। सो आई एम वेरी थैंकफुल कि मुझे एक ऐसे डायरेक्टर मिले जिन्होंने इसकी अहमियत समझी और इसके ऊपर काम किया और मुझे वो फ्रीडम दिया कि आप अपने ऊपर काम कीजिए। तभी जब शूटिंग में आए इट्स बिकम वेरी ईजी। और Babushan भाई के साथ काम करना it's like it's a dream comes true, क्योंकि वो ही मतलब 50 से ज़्यादा फिल्म कर चुके हैं और मैं एक न्यू कमर हूँ, तो उनके साथ काम करने मतलब बहुत मज़ा आया। एंड ये फिल्म देखिए, जो, जो अच्छा स्क्रिप्ट जब आते हैं ना अपने पास, तो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि कैसे निभाना है। तो आई थिंक ये एक टीम वर्क है, सब अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ चुके हैं और ऐसा फिल्म बना है जिसको हम पूरे इंडिया में रिप्रेजेंट कर सकें कि हम उड़ीसा से हैं, हम ऐसा फिल्म बनाते हैं।
एक्टर से बात होगी, डायरेक्टर से बात होगी, म्यूजिक जो कि एक बहुत सशक्त पार्ट होता है फिल्म का। क्या, क्या ब्रीफ था डायरेक्टर डुओ का कि भाई हमें ऐसा म्यूजिक चाहिए? What was about?
पहले सबको नमस्कार। मैं बहुत खुश हूँ आज, आ, एक ये फिल्म का पार्ट बन सका और, आ, lallantop में हमारा इंटरव्यू है। मैं, हमें, हमें विश्वास भी नहीं हो रहा है।
वो तो आपके काम की वजह से है।
<laughs> वेरी हैप्पी फॉर दैट।
आ, पहले आ, मैं अगर शुरुआत से बोलूँ तो एक आ, एक आफ्टरनून बाबू भाई का कॉल आया मेरे को। फिर उन्होंने बोला कि एक स्क्रिप्ट है और ऐसे एक ऑफ बीट सिनेमा है, पहली बार हम कोशिश कर रहे हैं, विल यू डू इट? बोला वाई नॉट, डेफिनेटली। तो उन्होंने देवी भाई और विशाल भाई का नंबर दिया मेरे को। फिर मैंने उन, <clears throat> उनके साथ कांटेक्ट किया और फिर उन्होंने फ़ोन में फ़ोन पे ही हमारा बातचीत हुआ। फिर मैंने उनको जाके उनके ऑफिस में मिला और they narrated the entire script. मुझे उस टाइम जब उन्होंने पहली बार बोला मेरे को, मुझे लगा कि ये डॉक्यूमेंट्री हो, होगा क्या ये सिनेमा। तो मुझे ऐसा लग रहा था, मैं मतलब पहली बार मुझे लग रहा था कि यहाँ पे कैसे गाने हम कर सकते हैं बोल के। तो ये सब्जेक्ट ही टोटल डिफरेंट है, रियलिस्टिक अप्रोच है। तो <clears throat> जब हमने गाने शुरू किए तो आ, और एक प्लस पॉइंट क्या है, बाबू भाई खुद एक बहुत अच्छे म्यूजिशियन भी है और सिंगर भी है। तो मैं जब गाने बनाता था तो उनको पहले भेजता था तो उनको पसंद आता था। फिर देवी भाई, विशाल भाई उनको भेजता था, दीप भाई हमारे जो प्रोड्यूसर है उनको भेजता। तो टीम में ओपिनियंस डिफर करना शुरू हुआ। तो बाबू भाई को अच्छा लगता था तो, तो कभी दीप भाई को अच्छा लगता था, विशाल भाई को अच्छा नहीं लगता था, देवी भाई को अच्छा लगता, ऐसा ऐसा चल चल रहा था। तो एक बार मैंने परेशान होके बाबू भाई को बोला, भाई दे आर नॉट अप्रूविंग, इतना इतना मैंने किया, इतना हार्ड वर्क कर रहा हूँ, कोई अप्रूव नहीं कर रहा है। फिर उन्होंने मेरे को बोला कि एक काम करो, जब तक पूरा गाना नहीं हो जाता है उनको मत भेजो, ऐसे गिटार में गा के तो बिल्कुल ही मत भेजो। तो, तो सबका ऐसा मतलब कान नहीं होता है कि वो जान पाएँगे अरेंजमेंट के बाद कैसा लग, लगता है। फिर हमने जब काम किया, धीरे धीरे स्क्रिप्ट में इन्वॉल्व होता गया, मज़ा आया एक्चुअली, इंटायर प्रोसेस हमने एंजॉय किया और बहुत इनपुट्स दिए। आ, मतलब ये <clears throat> चार, चारों जो गाने हैं ये गा, ये स्टोरी को एक मतलब आगे बढ़ने की कोशिश, मतलब आगे बढ़ने की सहायता करती है मतलब फिल्म को। तो ऐसा नहीं कि मतलब यहाँ पे एक गैप आ गया तो गाने डाल दिए, तो वो चारे, चार, चारों गाने स्टोरी टेलिंग के हिसाब से जाते हैं, ये फिलर्स नहीं है, मतलब ये चार गाने भी एक कैरेक्टर्स है मूवी में।
फिलर्स नहीं है।
तो वह उस तरह ही काम हुआ है और चारों गाने डिफरेंट डिफरेंट जॉनर्स के हैं। फिर जब हमने हिंदी में डबिंग किया, हिंदी में आया कि हम हिंदी में करेंगे बोल के, तो बहुत एक्साइटेड लगा और हमारा मेन मोटिव ये था कि गाने ट्रांसलेटेड ना सुनाई दे, ज़्यादातर ऐसे सुनाई देता है तो ट्रांसलेटेड ना सुनाई दे, तो, तो हमने बहुत मेहनत किया और करीब छः दिन में हमने चार गाने मतलब क्रैक किए। दिव्यजीत साहू बोल के है हमारे लिरिसिस्ट जो नहीं आ पाए हैं आज, उन्होंने बहुत बेहतरीन लिखा है।
हिंदी में किसने किया? उन्होंने?
हाँ, हिंदी में लिखा है, सेम है, म्यूजिक सेम है, बस।
नहीं, वो तो सेम ही रहेगा। मैं कह रहा हूँ जब ट्रांसलेशन किया तो वो भी सेम लिरिसिस्ट ने किया।
नहीं नहीं नहीं, उड़िया में लिखे थे जेपी वर्ड्स में तो और बापू गोस्वामी, और हिंदी में लिखे हैं दिव्यजीत साहू।
दिव्यजीत साहब।
जी जी जी। और फिर मतलब धीरे धीरे गाने रिलीज़ हुआ है, तीन गाने हैं और एक गाना बाकी है, तो चार चार गाने हैं जिसमें एकला चाले रे एक गाना है, जावेद अली जी ने गाया है, और और एक दिव्य कुमार जी ने दो गाने गाए हैं, एक ढेमसा बोल के और एक टाइटल ट्रैक दमन का, और <clears throat> एक गाना है निछाटिया मन जो ओडिया में था, जो बाबू भाई ने गाया था, वो उसने उन्होंने गाया है, अब अभय जोधपुरकर जी ने गाया है।
कोई है क्या?
जी, कोई है क्या।
तो आपने उड़िया में गाया है, अपनी ही मूवी में खुद के लिए गाना गाया है, आपने कंपोज किया है,
जी।
जी जी।
सुनाइए।
प्लीज।
ओडिया वाला सुनाइए और ट्रांसलेट भी कीजिएगा उसके बाद, ऑफ कोर्स वर्ड्स की मीनिंग्स बता दीजिएगा।
वो हिंदी का सुना देंगे फिर उसको।
राइट, हाँ हाँ, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़।
Can I can I get my
बहुत ऊपर है। ବୁଲା ଫକୀର ହେଇ ମୁଁ ଚାଲେ ପାହାଡ଼ ଛାଇରେ, ମୋ ଝୁଲା ମୁଣି କୁ ଭରି ଦେଲ ତୁମେ ଅନିଚ୍ଛାରେ, ଏ ବିଜୁଳି ଆଲୁଅରେ ନିଜ ମୁହଁ ଖୋଜି ଦେଖ, ଅଣଦେଖା କରିଛ ଯାହାକୁ ସେ ବୋଧେ ତୁମର, ତୁହାକୁ ତୁହା ବର୍ଷା ଲୁହ ହୋଇ ବହେରେ, ଅସର ପଡ଼େନି ହେଲେ କାଇଁ କହେରେ, ମତେ ଦେଖା ଦିଅ କି ତୁମେ ରତ ରତ ସଞ୍ଜ ବେଳରେ, ତୁମେ ଆଉ କେହି ନୁହେଁ ମୋ ନିଛାଟିଆ ମନର ଛାଇ। Thank you sir.
मतलब आपकी आवाज़, आपका म्यूज़िक सब सूदिंग है, इतना सुंदर। क्या मतलब था इसका, कोई बता दे ब्रीफली, समरी।
इसका हिंदी वाला
नहीं, नहीं, उड़िया, उड़िया, उड़िया का पता।
ये एक्चुअली एक पॉइंट पे आता है जब ये एक्चुअली एक पॉइंट पे आता है जब, अ, जो कैरेक्टर है वो अपना मतलब खुद के मन के साथ बात करता है, वो लोनली फील करता है और उस मतलब उस टाइम पे वो हेल्पलेस फील करता है कि कोई नहीं है उसके पास, मतलब वो खुद इस का एक दलदल में आके फंस गया ऐसा लगता है उसको।
बेसिकली ये विजुअल है जो पोस्टर में है अभी, ये लेके जा रहे हैं,
इसी के ऊपर
इसी गाने के ऊपर है जब ये सीक्वेंस आता है।
यही सीक्वेंस है।
हाँ, सीक्वेंस पे ये गाना चलता है।
यही सीक्वेंस है।
आइडिया लॉक हो गया, एक्टर्स फाइनल हो गए, आगे क्या दिक्कतें आई? सुना है बहुत रिमोट एरियाज में आपने शूट किया है, ट्राइबल्स के साथ शूट किया है, एक्टर्स कई सारे ऐसे हैं जो एक्टर्स नहीं हैं, वो सब बताइए, आप लोग बताइए जो आप लोगों ने ज़्यादा सर खपाया होगा इसके पीछे।
जी जी, because एक बार स्क्रिप्ट लॉक हो गया, कास्टिंग लॉक हो गया, तो इन इनका कास्टिंग तो लॉक हो गया जो मेन लीड है। उसके बाद आइडिया ये था कि इस पिक्चर को जितना रॉ रखना है और जितना कन्विंसिंग लगे ऑडियंस को, वैसा हमारा कोशिश था। तो उसके लिए पहली चीज़ थी कि उन लोकेशंस पे आपको जाना है, वो जो ट्राइबल्स हैं वहाँ के उनके साथ काम करना है, जो लोकल्स हैं जो वहाँ की लैंग्वेज बोलते हैं उनके साथ काम करना है। तो वो हमने फिर ढूंढना चालू किया। आ, हाल करके एक जगह है वहाँ पे, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड, जहाँ के एम्प्लॉयज़ कुछ हैं, वहाँ हम गए, उन, उनके साथ हम लोगों ने ऑडिशंस किए, वहाँ से कुछ आर्टिस्ट लॉक किए। उसके बाद फिर जो इंटीरियर गांव में हम लोग जाते थे, जो वहाँ के ट्राइबल्स थे, वहाँ पे जाके हम मतलब गोरिल्ला ही देखते थे, किसी को पकड़ के कि अच्छा ये आर्टिस्ट लग रहा है, इसको पकड़ो, उनसे एक्टिंग कराओ। तो बड़ा ही मुश्किल होता था, because ना उनको हमारी भाषा पता है ना हमें पता है, बीच में किसी को रखना पड़ता था कि भाई आप उनको समझाओ। और फिर ये भी होता था कि कैमरा देख के लोग कॉन्शियस हो जाते हैं, तो उनको उनको मतलब ऐसा फील भी ना हो कि कैमरा यहाँ रखा है या यहाँ, तो जैसे एक नॉर्मल कॉन्वर्सेशन होता है ना कि आप कुछ मत सोचो, बस आप मुझसे बात करो, वैसे करो, तो वैसे करके उनसे सारा एक्टिंग करवाया।
उसके लिए वर्कशॉप करवाया हमने।
तो डिफिकल्ट रहा। उसके अलावा वेदर वाली एक बहुत ही खतरनाक चीज़ है, because थोड़ा सा माउंटेन वाला एरिया है जहाँ हमने शूट किया, तो बारिश, कोरापुट में हमने शूट किया है, मलकानगिरी में कुछ है, तो कोरापुट के अराउंड मोस्टली हमने शूट किया है।
कहाँ कहाँ शूट हुआ है?
So it's very hilly area, ठंडी बहुत पड़ती है, और जहाँ शूट किया है वहाँ पे mobile towers and networks and communication is मतलब बहुत डिफिकल्ट है। uh, जब शूटिंग करते हैं तो काफ़ी इक्विपमेंट्स होते हैं, लाइक क्रेन है और लाइट इक्विपमेंट्स हैं, उनको ले जाना, कैरी करना, uh, गाड़ियाँ जा नहीं सकती हैं, खुद पैदल चल के जाना है, नदी क्रॉस करके माउंटेन पे जाना है, तो पहुँचना बहुत डिफिकल्ट था। एंड सबसे बड़ी चीज़ थी कि वैनिटी वैन नहीं होती थी हमारे पास, जो आर्टिस्ट हैं और किसी के लिए भी, तो वो सब अरेंजमेंट को देखना। उसके अलावा सपोज एक फूड ट्रक आ रहा है या किसी आर्टिस्ट को मेन लोकेशन से गांव में आना है, तो अगर थोड़ा सा भी चेंज हो गया कि मैं अभी यहाँ शूटिंग कर रहा था और लोकेशन चेंज हो गई, तो उसको बताएंगे कैसे, क्योंकि फ़ोन तो लगता नहीं है। फिर प्रोडक्शन में गाड़ी लेके कोई जा रहा है, बीच में कहीं ढूंढ रहा है कहाँ पहुँचे हो, फिर उनको पकड़ के वो लोकेशन पे लाते थे। तो बहुत सब डिफिकल्टीज थी वहाँ पे ये सब।
तो जाहिर सी बात है जो काम दो दिन में होना है उसको चार दिन लगे होंगे, खिंच गया होगा शेड्यूल, प्रोड्यूसर बोलता होगा।
करेक्ट करेक्ट, जी जी जी। But now is happy because Orissa में इतना अच्छा परफॉर्म किया है, तो बहुत खुश है।
हाँ बिल्कुल। परफॉर्मेंस पे आते हैं, कौन सा मोमेंट था जब आपको समझ आ गया कि फिल्म काम कर रही है बॉस, मज़ा आ गया?
स्क्रिप्ट सुन के ही पता था कि पिक्चर अच्छी बनेगी।
रिसेप्शन की बात कर
जब मैंने पहली बार स्क्रीनिंग देखा इनके पास, मैं बोला ये पिक्चर चलेगी।
आपको मजा। और कॉल्स मैसेजेस कब से आना शुरू हुए, कितने दिनों के बाद आपको लगा कि यार हमने कुछ कमाल चीज़ बना दी है?
एक्चुअली पहला तीन दिन आ, हमारे लिए इम्पोर्टेंट था। फ्राइडे को आ, जितना फुटफॉल होना चाहिए था और जित हमें एक्चुअली पहले तो स्ट्रगल करना पड़ा स्क्रीन मिलने में, क्योंकि पहले ही लोगों को लगा कि ये डॉक्यूमेंट्री मूवी होगा, इसमें हीरोइन नहीं है
डॉक्यूमेंट्री फिल्म है, हीरोइन नहीं,
करेक्ट।
तो कैसे क्या चलेगा। फिर हम इसको जून में रिलीज़ करने वाले थे, नहीं मिला। फिर उसके बाद हम अगस्त में गए, नहीं मिला। फिर सितंबर में गए, नहीं मिला। फिर जून में जब थिएटर कुछ खाली था तभी मिला। लेकिन पहला दिन तो मिला नहीं इतना, बहुत कम स्क्रीन में डाले हुए थे। तीन दिन के बाद मतलब फ्राइडे सैटरडे संडे के बाद मंडे से ये पकड़ में आ गया। मंडे से ही हाउस,
यानी जो वीकेंड जो ज़्यादा रश का होता है वो ठीक नहीं था,
नहीं,
हाँ,
Monday onwards weekdays में
word of mouth बहुत बहुत तेजी से हुआ मंडे के बाद से।
माउथ publicity में
तो जहाँ भुवनेश्वर में कुछ चार पांच स्क्रीन मिला था, उसके बाद तीस तीस स्क्रीन हमारा हुआ वहाँ पे,
फिर थर्टी टू थर्टी थ्री स्क्रीन मिलने लगे ओनली भुवनेश्वर में।
ओनली भुवनेश्वर में।
फिर एक हफ्ते के एक नेक्स्ट वीक फ्राइडे से ही डिमांड आया कि बाहर रिलीज करवाओ इसको।
बीस तारीख के आसपास, नवंबर बीस।
हाँ, फिर हमने इसको ऑल इंडिया रिलीज करवाया। वहाँ पे भी चेन्नई में, बेंगलोर में हाउसफुल जाने लगा।
तो ये जो ग्रैंड सक्सेस है इसके पीछे कोई ऐसी वर्कआउट की हुई स्ट्रेटेजी थी या प्योरली वर्ड ऑफ माउथ चल रहा है?
प्योरली, हाँ,
ऑनेस्टी, सब लोगों ने मिलके अच्छा काम किया है।
ऑनेस्टी, लोगों को पसंद आ रहा है, बस वही सच्चाई है।
देखा जाए तो प्योरली वर्ड ऑफ माउथ ही था।
और उड़िया के लोग बहुत दिन से वेट कर रहे थे कि ऐसा कोई फिल्म आए जो हम बोल सके कि हाँ हम भी फिल्म बनाते हैं।
करेक्ट,
And the people of Odisha,
मैं थोड़ा सा उड़िया फिल्मों के बारे में भी जानना चाह रहा था, आप इतने दिनों से काम कर रहे हैं, आप सब लोग वहीं से हैं, कि किस किस तरह की फिल्में उस रीजन में काम करती हैं, कैसे फिल्मों को ज़्यादा दर्शक देखते हैं,
यूजुअली यूजुअली क्या होता है, जैसे मास फिल्में बनती हैं, रीमेक्स, रीमेक्स वहाँ पे वही चलता है।
वहाँ भी वही कल्चर है, हिंदी की रीमेक्स बन जाती होंगी, साउथ की, बांग्ला, बांग्ला वगैरह,
हाँ हाँ, हिंदी साउथ रीमेक्स, हाँ वैसे ही पिक्चरें चलती है।
मतलब वो रिस्क फ्री मूवी बनाते हैं लोग कि हाँ formula.
एक फॉर्मूला,
Formula movie, hit formula जो होता है।
हर जगह का ही
हाँ हाँ,
फॉर्मूला मूवीज।
ये आउट ऑफ बॉक्स था।
आउट ऑफ बॉक्स। हॉलीवुड में भी टॉम क्रूज वही बना रहे हैं। ठीक, ग्रेट ग्रेट। कहाँ कहाँ प्रीमियर हुई है, इंडिया से बाहर भी?
अभी होगी, अभी होगी।
अच्छा अभी होगी, तो excited for that.
Very much, very much excited.
पहले रीजन में अपने, फिर पैन इंडिया, पैन वर्ल्ड, बढ़िया मज़ा आ रहा है। माता पिता का क्या रिएक्शन रहा आपका
They were very emotional. Yes, yes,
after this much years of your career?
yes, yes. This is, uh, Not not only for them, for the entire state. This film is representing Odisha right now.
हाँ, अभी मैं बैक स्टेज बात कर रहा था कि जब पैन इंडिया फिल्मों की बात हो रही तो आजकल साउथ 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 हो रहा है, पूरी हिंदी बेल्ट साउथ की महिमा गा रही है। ख़ासतौर से तमिल मलयालम में कुछ अच्छी फिल्में भी बनती, वहाँ बैलेंस है, या तो रजनीकांत होगा वहाँ या फिर कुछ कर्णन जैसी अच्छी और मारी सेल्वराज जो वहाँ फिल्में बनाते हैं उस तरह की फिल्में होती है। मलयालम में फहद फासिल एंड टीम बहुत अच्छा काम कर रही है। मराठी में कभी कभी बहुत अच्छी फिल्में आती है। फिर हम जब गुजराती में साल दो साल में कोई फिल्म आती है, हल्ला आती है, छेलो शो तो ऑस्कर के लिए भेजी गई। तो हमें ये लगता था कि इधर एक तो बांग्ला का हिस्ट्री अच्छा है, इधर थोड़ा वीक हो गया है कि मतलब कोई अच्छी फिल्म आती हो तो रेयरली, पर कभी ये था कि अच्छा फिल्म देखनी है, अच्छी फिल्म देखनी है तो आप, अच्छा सिनेमा देखना है तो आप बांग्ला फिल्में देखिए। तो ओडिया से भी कोई फिल्म आ रही है तो ये जो फ्लेवर में एड ऑन हो रहा है कि क्योंकि हमारा देश इतना विविधता से भरा हुआ है, इतनी डायलेक्ट है, इतनी बोलियाँ है, भाषाएँ हैं, अलग अलग तरह के लोग हैं, उसका सिनेमा में रिप्रेजेंटेशन भी उतना ही हो तो मज़ा आता है। तो एक Odia film आई तो उसको ऐसा रिसेप्शन मिला, मज़ेदार है, तो आप लोगों को भी प्राउड फील होता ही होगा। जैसे मेरे दर्शक है, अगर वो ओडिया से अभी परिचित हो रहे हैं और उनको फिर और जानना है ओडिया फिल्मों के बारे में, तो क्या देखें वो बताइए आप। तीन फिल्में बता दीजिए कोई भी कि ये ज़रूर देखें, कुछ म्यूज़िक, कोई किस एक्टर्स की फिल्में देखें अपार्ट फ्रॉम you.
फिलहाल फिलहाल बोलूँ मैं अभी दमन देखिए और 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 कुछ नहीं बोलूँगा।
Of course वो तो देखेंगे, वो तो सब देख ही रहे हैं। आ, हिंदी में आप अब आ रहे हैं, अजय ने लॉन्च किया, कुछ और बातें हो रही है किसी से आगे आगे के प्रोजेक्ट्स के लिए, खासतौर से आपकी
जी नहीं, फिलहाल नहीं।
होंगी? Are you pitching?
I I wish.
Mumbai जाके रहेंगे एक महीना, हो जाएगा। हाँ होगा, क्योंकि अच्छी फिल्म जब कोई करता है, ऐसे बहुत सारे हमने रीजनल स्टार्स देखे जिन्होंने अच्छा काम किया और वो आगे बढ़ के फिर मेन स्ट्रीम हिंदी, मेन स्ट्रीम नहीं कहेंगे, मैं रीजनल कहना भी टालता हूँ क्योंकि आ, हर हिंदी भी किसी रीजन की ही भाषा है, तो कोई स्पेसिफिकली हिंदी को हम इतना बढ़ा चढ़ा के पेश करते हैं, जबकि मीनिंगफुल सिनेमा हर भाषाओं से आ रहा है, अच्छा सिनेमा आ रहा है। और इधर कुछ दिनों से बॉलीवुड को थोड़ा सा टिंचर भी दे रहे हैं लोग कि तुम लोग ठीक पिक्चरें नहीं बना रहे हो, but anyway that's different story. Pathaan चल रही है, एक ही वीक हुआ है, नेक्स्ट वीक आपकी फिल्म आ रही है। इवन शहजादा वालों ने एक महीने एक हफ्ता और उनकी दस को आ रही थी, उन्होंने सत्रह कर दी क्योंकि पठान बहुत बड़ी फिल्म है और अभी सारे थिएटर्स वगैरह ऑक्यूपाई कर रखे हैं। आपको थोड़ा सा कंसर्न है इसको लेकर?
ये पिक्चर कंप्लीटली डिफरेंट जॉनर का है, सो पठान देख के इसे देखिए, ठंडा हो जाएंगे।
इसे देख,
वो गर्म करती है, ये ठंडक ठंडक देगी।
पठान गर्म करती है, दमन ठंडा कर देगी।
हाँ,
गुड गुड। तो आपको भरोसा है कि आपकी फिल्म जो है इतनी मजबूत है कि लोग देखने आएंगे। खैर ये तो प्रूव भी हो चुका है कि जब आपने उड़िया में इतना बढ़िया परफॉर्म किया तो ठीक है।
आने वाले प्रोजेक्ट्स आपके?
फिलहाल अभी कुछ नहीं है, बातचीत चल रही है।
आप भी चूजी हैं बहुत स्क्रिप्ट के मामले में?
मैं दो साल काम बंद कर लिया था, बोर हो गया था।
एक
जी।
वाह, ग्रेट। इस पर क्या कहें, आप बोर हो गया था आपको। नाइस नाइस आंसर। आप?
अभी बातचीत चल रही है। I am working in two Odia films and I am looking forward to work in other languages also.
अच्छा, which language?
I try I try I try.
आपका बता दीजिए।
अभी दमन, दमन के बाद आ, बहुत सारे नए अपॉर्चुनिटीज़ आ रहे हैं, तो मतलब अभी डिपेंड करता है कि मतलब सब्जेक्ट अच्छा होना चाहिए और डायरेक्टर्स उनका विजन अच्छा होना चाहिए। तो अभी भी थोड़ा बातचीत चल रहा है, ऐसे कुछ सब मतलब फाइनल फाइनल नहीं हुआ है अभी।
प्रोड्यूसर्स आ रहे हैं आपके पास, आप दोनों के पास?
आ रहे हैं लेकिन
यार हमारी भी एक पिक्चर बना दो।
कभी खुद प्रोड्यूस करेंगे।
नहीं, लेकिन अभी हमारा मानना है कि एक बार में एक चीज़ पे टारगेट करना है, तो फर्स्ट कंप्लीट दमन, उसके बाद आगे का आगे देखेंगे।
एक्चुअली हमें लगा था कि नवंबर तीन के बाद हमारा काम ख़त्म और उसके बाद नवंबर चार के बाद और उसके बाद कुछ नए पे ट्राई करेंगे, लेकिन देखे कि उसके बाद काम बढ़ गया।
नवंबर चार।
उसके बाद काम बढ़ गया। तो आप स्क्रिप्ट वगैरह पढ़ रहे हैं?
अब तक लगभग अभी नहीं,
ऑनेस्टली अभी कुछ भी नहीं सोच रहे हैं, केवल दमन पे फोकस है, एक बार में एक प्रोजेक्ट।
हाँ।
हिंदी में आपकी फिल्म आ रही है, तो हिंदी दर्शकों के लिए रीजनल सिनेमा से जब अच्छी फिल्में आती हैं तो उनको एक नया फ्लेवर तो मिलता ही है, साथ ही साथ नए एक्टर से परिचित परिचय करने का उनको मौका मिलता है। आप जब हिंदी सिनेमा देखते हैं तो किस किस तरह की फिल्में आप लोग पिक करते हैं कि यार ये फिल्में अच्छी है?
हर किस्म की पिक्चरें देखता हूँ, अच्छी पिक्चरें।
आपकी आपकी फेवरेट हिंदी मूवी कौन सी?
D D D D L J.
एक just one. D D L Shahrukh Khan जिंदा है।
जी जी।
आपकी?
Gangs of Wasseypur.
अनुराग, कल ही हमारे यहाँ अनुराग का तीन ढाई तीन घंटे का एक Interview हुआ है, पहले यहाँ थे वो, फिर वहाँ चले गए थे, तो वो ज़रूर देखेगा, मज़ेदार है। आप आप लोग?
लोग का चेंज होता रहता है बिकॉज उम्र के हिसाब से ना फिल्मों का टेस्ट चेंज होता रहता है ना। अभी एज ए मेकर देखते हैं तो कभी कुछ अच्छा लगता है, कभी कुछ। बेसिकली now it's like कि फिल्मों से क्या सीखने मिल रहा है हमें अभी, वो थोड़ा सा जब एज ए ऑडियंस देखते हैं तो अलग है, एज ए मेकर देखते हैं तो अलग अलग फिल्में अलग अलग चीज़ें सिखाती हैं। तो कोई ऐसी पर्टिकुलर पिक्चर तो नहीं बोल सकते हैं अभी।
अच्छा, आप प्रिपरेशन के वक्त कोई फिल्म देखी आपने? जैसे जैसे जब मैंने दमन का आइडिया सुना तो मुझे pankaj कपूर की एक डॉक्टर की मौत याद आती रही कि वो भी एक डॉक्टर था जो, पर वो अलग तरह का संघर्ष था उसका।
प्रिपरेशन मैंने पिक्चरें देख के नहीं की, मैंने फील्ड पे किया,
फील्ड पे किया है, लाइक
डॉक्टरों से मिला, ऑफिसर्स जो हैं वहाँ पे जो काम किए थे वो टाइम पे उन लोगों से मिला, वहाँ के लोगों से मिला, कैसी जगह है वो घूमने गया। My directors really help me.
Injection लगाना सीखा है
और हमने इनको जो डॉक्यूमेंट्री हम लोग बनाए थे दमन के ऊपर, इनको दिखाया कि किस तरह से लोग जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें आइडियाज़ था।
अच्छा, पहले डॉक्यूमेंट्री बनाई थी आपने, फिर उसको फिर एक फीचर फिल्म में उसी आइडिया को कन्वर्ट कर लिया।
पहले हमने डॉक्यूमेंट्री बनाया था दमन प्रोजेक्ट के ऊपर। यस यस
ग्रेट ग्रेट। तो वो उपलब्ध है?
So there are already lot of informations.
हाँ।
हाँ, तो उपलब्ध है पब्लिक डोमेन में डॉक्यूमेंट्री?
हाँ, उपलब्ध हैं एक्चुअली,
सर है, हाँ।
नाइस, तो लोग चाहे तो उसे भी देख सकते हैं।
उसे भी देख सकते हैं।
Great. So it was very very nice talking to you और आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। और शुभकामनाएं की वैसे ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फिल्म मज़ेदार है।
Thank you.
पड़ेगी पड़ेगी।
ज़रूरत है।
बड़े बहुत।
पड़ेगी, बहुत ज़रूरत है।
नहीं नहीं, आपका, आपकी फिल्म बहुत अच्छी है, ट्रेलर से दिख रहा है और कुछ वैसे रशेस भी मैंने देखे हैं, तो नक्की पक्का वर्कआउट करेगी आपकी फिल्म। और थैंक यू सो मच इतना टाइम दिया आप लोगों ने, और शुभकामनाएं सबको।
Thank you thank you thank you so much.
Thank you, thank you very much.